Tumne mera Anda toh nahi dekha? एक दिन एक घर के ऊपर वाले कमरे में मुर्गी ने एक अंडा दिया। अंडा सीढ़ियों से लुढ़क गया।
ओहो, कहीं मेरा अंडा खो तो नहीं गया?
मुर्गी ने सोचा। मुर्गी ने सीढ़ियाँ उतरते हुए बक्कू बकरे से पूछा,
Tumne mera Anda toh nahi dekha?
हाँ हाँ देखा है, वह मेरी डबल रोटी पर गिरा था, फिर मेज से लुढ़क कर खिड़की से बाहर चला गया।
Tumne mera Anda toh nahi dekha?
मुर्गी ने छोटी चिड़िया से पूछा।
हाँ हाँ देखा है, वह नाली में से लुढ़कता हुआ उस छेद में चला गया।
मुर्गी दौड़कर बाहर आई। उसने बड़कू सुअर से पूछा,
Tumne mera Anda toh nahi dekha?
तुम्हारा अंडा मेरे सिर पर टपका था, फिर पीठ से लुढ़क कर मेरी पूंछ के छल्ले में से बाहर निकल गया। मुर्गी दौड़कर आँगन में आई।
Tumne mera Anda toh nahi dekha?
उसने बत्तख से पूछा।
हाँ मैंने देखा है, वह लुढ़क कर बाड़े के पार निकल गया।
मुर्गी आगे गई। वहाँ छुटकू खरगोश अंडों पर रंग कर रही थी।
Tumne mera Anda toh nahi dekha?
उसने छुटकू से पूछा।
हाँ हाँ मैंने देखा है, एक छोटा सा प्यारा सा अंडा लकड़ी के उस छेद में घुसा है।
मुर्गी लकड़ी के दूसरे सिरे पर पहुँची। ओहो, उसने जैसे ही अपने अंडे को देखा, वह एक बिल में घुस गया।
हाय मेरा अंडा, हाय मेरा अंडा, मेरा अंडा खो गया, खो गया, खो गया मेरा अंडा।
लेकिन तभी एक चूही उस बिल में से बाहर निकली। वह बोली,
मुर्गी मुझे तुम्हारा अंडा मिल गया, पर उसे कुछ हो गया है, उसके टुकड़े टुकड़े हो गए हैं, लेकिन उसे ध्यान से देखो तो तुम्हें पता चलेगा कि अब तुम्हारे पास एक प्यारा सा चूजा है।
मुर्गी बहुत खुश हुई। उसका अंडा तो नहीं रहा, लेकिन अब उसके पास एक छोटू चूजा है।
राम राम अम्मा।
छोटू चूजा बोला। मुर्गी और खुश हो गई। क्या तुम भी खुश हो?